सुप्रभात बच्चों, आज मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ हिंदी व्याकरण पाठ एक, भाषा, व्याकरण, बोली और लिपि। भाषा भाषा क्या होती है? भाषा विचारों के आदान प्रदान का एक साधन है, जिसमें मुख से निकलने वाली ध्वनियों, शब्दों और वाक्यों का प्रयोग किया जाता है। अर्थात अगर हम अपने भावों और विचारों को दूसरों तक पहुंचाना चाहते हैं तो हम ध्वनियों, शब्दों और वाक्यों के प्रयोग द्वारा ऐसा करते हैं और ये भाषा कहलाती है। भाषा के तीन रूप होते हैं, मौखिक भाषा, लिखित भाषा और सांकेतिक भाषा। तो आइए अब इन तीन रूपों को विस्तार से पढ़ते हैं। भाषा मनुष्य के विचारों के आदान प्रदान का माध्यम है। तो सबसे पहले लिखित भाषा। जब हम किसी व्यक्ति से अपनी बातें लिखकर व्यक्त करते हैं तो उसे लिखित भाषा कहते हैं। यह भाषा का स्थायी रूप होता है। तो बच्चों, आपको समझ में आ गया होगा कि अगर हम कभी भी अपनी कोई भी बात किसी दूसरे को लिखकर समझाते हैं तो वह भाषा का लिखित रूप कहलाता है और लिखित भाषा को हम बहुत लंबे समय तक सुरक्षित रख सकते हैं। जैसे कि आपको चित्र में दिख रहा है कि एक बच्चा पत्र लिख रहा है। ग्रंथ होते हैं मोटे-मोटे, किताबें होती हैं, अखबार होता है, पत्र पत्रिकाएँ होती हैं, ये सभी भाषा का लिखित रूप है। दूसरा भाषा का रूप होता है मौखिक भाषा। जब हम अपने विचारों को बोलकर या सुनकर व्यक्त करते हैं तो उसे मौखिक भाषा कहते हैं। जैसे आपको चित्र में दिख रहा है, बातचीत करना भाषा का मौखिक रूप है, भाषण देना भाषा का मौखिक रूप है, कहानी सुनाना भाषा का मौखिक रूप है। जैसे नाटक, फिल्म, समाचार सुनना, संवाद, भाषण आदि। भाषा का तीसरा रूप सांकेतिक भाषा। जब हम अपनी किसी भी चीज़ को समझाने के लिए अपने हाथों का सहारा लेते हैं, उंगलियों का सहारा लेते हैं, अपने चेहरे के हाव भाव से किसी को अपनी बात समझाने की कोशिश करते हैं तो वह भाषा का सांकेतिक रूप कहलाता है। सांकेतिक भाषा वह भाषा है जिसमें किसी चीज़ को समझाने के लिए विभिन्न प्रकार के हाथों का सहारा, उंगलियों का सहारा, अपने चेहरे के हाव भाव, किस चीज़ को, किसी चीज़ को देखकर समझाना, ये सभी सांकेतिक भाषा के अंतर्गत आते हैं। फिर आता है लिपि। लिपि से आप क्या समझते हैं? किसी भाषा को लिखने के लिए जिन चिन्हों की ज़रूरत होती है उन चिन्हों को लिपि कहते हैं। लिपि भाषा का लिखित रूप होता है। अब यहाँ कुछ भाषा और उनकी लिपियाँ दी हुई हैं। हिंदी, संस्कृत और मराठी की लिपि है देवनागरी, पंजाबी भाषा की लिपि है गुरुमुखी, उर्दू की फारसी और अंग्रेजी जर्मन की रोमन।
फिर आता है बोली। किसी भी भाषा को क्षेत्रीय रूप में बोला जाता है तो वह बोली कहलाता है। बोली भाषा का ही एक रूप है। भाषा के सबसे छोटे व सीमित रूप को बोली कहा जाता है। बोली एक छोटे से क्षेत्र में ही बोली जाती है, जैसे ब्रिज, अवधी, पहाड़ी, हिंद, मारवाड़ी, हरियाणवी, राजस्थानी, भोजपुरिया, ये सभी हिंदी की कुछ बोलियाँ हैं। अब व्याकरण क्या होता है बच्चों? वह विद्या जिसके द्वारा किसी भाषा को शुद्ध रूप में बोलना, पढ़ना और शुद्ध रूप में लिखा जाता है, व्याकरण कहलाती है। किसी भी भाषा के लिखने, पढ़ने और बोलने के निश्चित नियम होते हैं। तो बच्चों, आज हमने क्या क्या पढ़ा, तो आइए हम उसको दोहराते हैं। सबसे पहले भाषा की परिभाषा। भाषा वह साधन है जिसके द्वारा हम अपने भावों व विचारों को दूसरों तक बोलकर व लिखकर पहुंचा सकते हैं। भाषा के तीन रूप होते हैं, मौखिक भाषा, लिखित भाषा और सांकेतिक भाषा। व्याकरण द्वारा हमें भाषा के शुद्ध रूप का ज्ञान होता है। भाषा के लिखने का ढंग लिपि कहलाता है। तो आशा करती हूँ बच्चों आपको यह पाठ समझ में आ गया होगा। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।